जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप लोग हमारी प्राइम Team हासिल करना चाहते हैं जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलती है, है ना। ये देख ही रहे हो दोस्तों हमारी प्राइम Team की परफॉर्मेंस, ये भी हेड टू हेड, ये भी हेड टू हेड, ये भी हेड टू हेड, है ना। यदि आप हमारी प्राइम Team पाना चाहते हैं जो कि आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है दोस्तों, मैं फिर बता रहा हूँ, मेरे नाम से कोई भी बंदा अगर आपसे किसी भी तरीके से दोस्तों पैसे मांगता है तो उसे ब्लॉक करिए। क्यों? क्योंकि Udcra का Telegram channel, YouTube channel, Instagram channel सभी प्लेटफॉर्म फ्री है, जहां पे आपको जो भी डाटा दिया जाता है वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। तो दोस्तों मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जाके मोड़ पे क्लिक करना, यहाँ पे आपको मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा। एक बात और ध्यान रखना दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट, जो इंपॉर्टेंट बात है केवल आपको वही बताई जा रही है। जब आप सब्सक्राइब करते हैं ना, तो सब्सक्राइब के बाद जब तक आप बेल आइकन पे जाके ऑल पे क्लिक नहीं करेंगे आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं आएगी। ध्यान रखें, किसी भी चैनल को अगर आपको सब्सक्राइब करना है तो सब्सक्राइब के बाद बेल आइकन पे जाके नोटिफिकेशन बेल पे ऑल पे क्लिक ज़रूर करिए। दोस्तों वैसे तो मुझे कुछ प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमारे कमेंट्स ही सब कुछ प्रूफ कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये बंदा थर्टी थाउजेंड जीत गया, उम्मीद लगी जीएल की। सर आपकी Team से पच्चीस हज़ार जीत गया भाई, आप श्रीलंका प्राइम Team में रैंक वन चल रहा है, क्या बात है। मैं आज पाँच के जीत, ओ पाँच हज़ार जीत गए, जितने भी लगाए जितने। आ, ये कोई बंदा एक करोड़ जीत गया, कोई बात नहीं, मुझे लगता है थोड़ा बहुत इसने चेंज किया होगा क्योंकि मैं तो जीता नहीं ना, तो ये जीता, इसने कोई ना कोई चेंज किए होंगे। आपके प्रेडिक्शंस ऊपर से भी ऊपर, क्या बात है। बीबीएल में आठ में से, अच्छा सॉरी अस्सी में से साठ कॉन्टेस्ट जीत गया, मतलब लगभग थर्टी टू थाउजेंड ये जीत गया, क्या बात है। जितने भी है दोस्तों, जितने भी, ये सत्रह हज़ार जीत रहा कोई बंदा, कम बैक, ये कोई बंदा, अच्छा अच्छा चौबीस लाख या दो करोड़ चालीस लाख, चलो जितने भी जीरो है, सत्ताईस हज़ार चल रहे हैं, क्या बात है। उसमें मेरी सिंगल Team थी, मैं फिर बता दूँ, एक Team नहीं थी, सॉरी कोई दस बारह Team नहीं, एक Team थी। ये कोई बंदा पचपन पचवंजा हज़ार नौ सौ, क्या बात है, इसके नौ सौ नौ पॉइंट, क्या बात है। तो दोस्तों आप देख रहे हो हमारी Team कितनी कहर है, है ना। ये Team आपको मिलती है हमारी टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम आपके लिए बहुत ज़रूरी है दोस्तों, चाहे आप फुटबॉल के फ़ैन हो चाहे आप क्रिकेट के फ़ैन हो, आप जानते हो मैंने फुटबॉल का सबसे बड़ा एक्सपर्ट हायर किया हुआ है ना। अब दोस्तों एक सेकंड लूँगा आपका, बैट बॉल पे खेलने का पहले पहले आप मेरी विनिंग देख लीजिए बैट बॉल पे। आ, ये देखिए दोस्तों, ये मेरी विनिंग है, सब कुछ विनिंग में है दोस्तों, डिपॉजिट कुछ नहीं है, सब कुछ विनिंग में है, है ना। अब देखिए दोस्तों बैट बॉल पे खेलने का फ़ायदा, मैं लास्ट टू डेज से खेल रहा हूँ। ये मैंने हेड टू हेड खेला, ये भी जीता, ये भी जीता। कोई पिछला देखें ज़रा, भारत का फर्स्ट इनिंग्स का, ये भी जीता, ये भी जीता, ये भी जीता। Head to head bat ball पे खेलने का फ़ायदा ही अलग है, है ना। हालांकि मैं तो दूसरे भी खेलता हूँ, यहाँ पे सबसे बड़ी ग्रैंड लीग में भी मेरा रैंक देख लिया, एक दो Team ही लगाई थी, कितना अच्छा रैंक आया है ना। तो चलिए दोस्तों अब आप लोग वीडियो एंजॉय कीजिए, टेलीग्राम ज़रूर ज्वाइन कर लेना और लाइक ज़रूर कर देना। अब आप वीडियो एंजॉय करिए।
जय हिंद दोस्तों, Udcra में आपका स्वागत है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे आईएसएल के अगले मैच की, जो कि खेला जाएगा हैदराबाद एफसी और चेन्नईयन एफसी के बीच में। दोस्तों, इस मैच की बात की जाए तो हैदराबाद एफसी इसमें फेवरेट्स रहेंगे। Chennaiyin FC recent performances Chennai FC के अच्छे हैं, एक पॉजिटिव दृष्टिकोण दिखता है मैनेजर का इनके गेम प्ले से, तो मुझे ऐसा लगता है कि आगे जाकर चेन्नईयन एफसी काफ़ी अच्छा करेगी। बट अभी के लिए हम हैदराबाद एफसी को ही अपना फेवरेट मान के चलेंगे और उसके अकॉर्डिंग ही अपनी हम अपनी Team बनाएंगे। तो दोस्तों, आइए पहले हैदराबाद एफसी की लाइनअप्स देख लेते हैं। तो हैदराबाद एफसी की लाइनअप्स की बात की जाए तो उनकी लाइनअप कुछ इस तरीके से रहने वाली है। स्ट्राइकर पोजीशन में रहेंगे ऑगबेचे, जिन्होंने लास्ट मैच में हैट्रिक मारी। लेफ्ट विंग पे होंगे नार्जरी। सेंटर अटैकिंग में जोएल चियनीजी या सिवियरो कोई भी स्टार्ट कर सकता है, और राइट विंग पे रहेंगे मोहम्मद यासिर। वहीं डिफेंसिव मिडफील्ड में रहेंगे बोर्जे हेरेरा और हितेश शर्मा। डिफेंस की बात की जाए तो लेफ्ट बैक पोजीशन पर रहेंगे आकाश मिश्रा, दो सेंटर बैक रहेंगे दौरजी तमंग, ओना इंडिया, और राइट बैक पे रहेंगे निखिल पुजारे, और गोल कीपरिंग में रहेंगे गुरमीत सिंह। अब अगर इनसे हमें सात प्लेयर सेलेक्ट करने हैं तो वो कौन से सात प्लेयर होंगे, आइए साथ साथ Team भी बनाते चलते हैं। एक बार लाइनअप्स खोल लेते हैं, हैदराबाद एफसी का फिल्टर लगा लेते हैं। तो स्ट्राइकिंग सेक्शन में चलते हैं सबसे पहले। तो जो हमारे फर्स्ट प्लेयर होंगे वो होंगे ऑगबेचे। इनको मैं अपनी Team में हंड्रेड परसेंट लूँगा क्योंकि अभी ये बहुत ही बढ़िया फॉर्म में चल रहे हैं। तीन गोल भी मार दिए उन्होंने लास्ट मैच में, तो इनको मैं बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करूँगा। नेक्स्ट जो मेरी चॉइस रहेंगे मिडफील्ड में वो रहेंगे मोहम्मद यासिर। अभी दो तीन गेम से इनका परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है, बट उससे पहले ये बहुत ही अच्छे फॉर्म में थे, चांसेस भी क्रिएट कर रहे थे, असिस्ट दे रहे थे, गोल भी मार रहे थे। I think तीन गोल मारे थे इन्होंने चार पाँच मैचों के अंदर। तो मैं इनसे एक्सपेक्ट करूंगा कि दोबारा से ये उस परफॉर्मेंस को वापस लाएंगे इस मैच में। नेक्स्ट मैं नार्जरे को हंड्रेड परसेंट अपनी Team में पिक करूंगा। नार्जरे बहुत ही अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं। I think दो असिस्ट भी किए इन्होंने लास्ट मैच में, एक बार देख लेते हैं। एफसी गोवा के अगेंस्ट एक असिस्ट था और नॉर्थ ईस्ट के अगेंस्ट भी एक असिस्ट था, ठीक है। और चेन्नई के अगेंस्ट इन्होंने जो मैच खेला था उसमें इन्होंने गोल भी मारा था, ठीक है। तो इनको भी हम हंड्रेड परसेंट पिक करके चलेंगे अपनी Team में। इसके बाद आ जाते हैं डिफेंस में। डिफेंस में बात की जाए तो आकाश मिश्रा मेरी Team में हंड्रेड परसेंट रहेंगे क्योंकि विंग से ये बहुत अटैक करते हैं, पेस अच्छा है इनके पास और टैकल इंटरसेप्शन भी ठीक ठाक कर देते हैं, चांसेस क्रिएट करते हैं, असिस्ट पोटेंशियल है। एक रिस्की Team के हैदराबाद विन में ये कैप्टनसी के भी अच्छे चॉइस हैं।
नेक्स्ट मेरी Team में रहेंगे पुजारे। ये राइट विंग से अच्छा खासा अटैक करते हैं, चांसेस क्रिएट करते हैं, टैकल इंटरसेप्शन भी कर देते हैं, तो इनको भी मैं बिल्कुल ड्रॉप नहीं करूंगा। और लास्ट मेरे पिक होंगे ओना इंडिया, जिनको मैं अपनी Team में पिक करूंगा। ये भी हेडर में बहुत अच्छे हैं, टैकल इंटरसेप्शन उतना नहीं आता है बट हेडर में बहुत अच्छे हैं और पासेज ही अच्छे खासे करेंगे मैच में, क्योंकि मैक्सिमम पोजीशन हैदराबाद एफसी के पास ही रहने वाला है। एक प्लेयर हमें और पिक करना है हैदराबाद एफसी से, अब वो कौन सा होगा, ठीक है। देखिए, या तो अगर चियानीजी स्टार्ट करते हैं तो आप उनको पिक कर सकते हैं, बट इनके साथ प्रॉब्लम ये है कि ये अराउंड साठ पैंसठ मिनट ही खेलेंगे। अगर उसमें ये कुछ कर पाए तो ठीक है, अदरवाइज़ ये कुछ भी पॉइंट आपको देके नहीं जाएंगे। दूसरा ऑप्शन जो हमारे पास है वो है बॉर्जे हरेरा। ये हमें डिफेंसिव पॉइंट्स अच्छे खासे देंगे, ठीक है। ये टैकल इंटरसेप्शन करेंगे, पासेस भी इनके अच्छे खासे रहेंगे क्योंकि ये डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे और पोजीशन ज़्यादा हैदराबाद एफसी ही रखेगी अपने पास, ठीक है। और गोल आने का चांस भी रहता ही है इनका, और असिस्ट पोटेंशियल भी इनका अच्छा है, तो आप इनको भी पिक कर सकते हैं। अगर सिवेरियो स्टार्ट करते हैं तो इनको मैं हंड्रेड परसेंट अपनी Team में लूँगा because ये डायरेक्ट गोल थ्रेट रहते हैं, ठीक है। तो इनको तो मैं नहीं ड्रॉप करूँगा अगर ये स्टार्ट करते हैं, लेकिन अभी के लिए हम मान रहे हैं कि ये स्टार्ट नहीं करेंगे। और यह ऑप्शन है हमारे पास, और हमारे पास ऑप्शन है कि हम तमंग को लें और हैदराबाद की क्लीन शीट के लिए जाएँ। ये हम तभी करेंगे जब हम हंड्रेड परसेंट श्योर हैं कि हैदराबाद एफसी गोल कंसीड नहीं करेगा, ठीक है। अदरवाइज़ ये Team हमारी फेल हो जाएगी चार डिफेंडर वाली। और आज के मैच में मुझे ऐसा लगता है कि दोनों ही टीम्स गोल करेंगी, तो ये थोड़ा रिस्की हो जाएगा, इसलिए ये ऑप्शन तो हम बाहर कर देते हैं इसको अभी के अभी, ठीक है। मिडफील्ड में अब बचे हमारे पास चियनीजी, ठीक है, और स्ट्राइकिंग सेक्शन में बचे हरेरा और सिवेरियो, ठीक है। हरेरा मेरे हिसाब से एक सेफ पिक होंगे because ये गोल नहीं भी मारेंगे तब भी पच्चीस तीस पॉइंट आपको दे जाएंगे टैकल इंटरसेप्शन और पासिस के। और मैंने देखा है ये अटैक में काफ़ी ज़्यादा मतलब इन्वॉल्व रहते हैं क्योंकि ओरिजिनली ये एक स्ट्राइकर है। मैं एक बार आपको दिखाता हूँ इनका, सॉरी डिफेंडर हैं ये, लेकिन विंग बैक हैं, ये स्ट्राइकर नहीं है, ये डिफेंडर हैं और लेफ्ट फुटेड हैं, जैसा आपको दिख रहा है आपकी स्क्रीन पर। तो ये अटैक में जनरली हेल्प करते हैं और इसीलिए इनका टैकल इंटरसेप्शन भी अच्छा आता है। तो ओरिजिनल पोजीशन इनकी लेफ्ट बैक है जहाँ पे आकाश मिश्रा है, लेकिन ऑब्वियसली आकाश मिश्रा को मैनेजर नहीं चेंज करेगा, वो कितने समय से बहुत अच्छा खेल रहे हैं इस क्लब के लिए, तो इसलिए इनको लेफ्ट डिफेंसिव मिडफील्ड में खिला रहा है मैनेजर, ठीक है। तो इनको भी आप पिक कर सकते हैं या फिर आप सेवेरियो को पिक कर सकते हैं अगर वो स्टार्ट करते हैं तो, ठीक है। तो अभी के लिए हम बॉर्जे हरेरा को अपनी Team में ले लेते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं चेन्नई एफसी की। चेन्नई एफसी की बात की जाए तो इनके स्ट्राइकिंग में जो ऑप्शन हमें मिलेगा, जो बेस्ट ऑप्शन है वो है स्लिस्कोविच। ये बहुत ही बेहतरीन स्ट्राइकर हैं और बहुत ही अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं, अच्छे खासे गोल मारे हैं इन्होंने, I think top goal scorer हैं अपनी Team के।
विद एल खयाती, लेकिन एल खयाती इस मैच में अवेलेबल नहीं है, ये इंजर्ड हैं, ये नहीं खेलेंगे, ठीक है। तो मिडफील्ड में मैं डूकर को हंड्रेड परसेंट अपनी Team में लूँगा, क्योंकि ये टैकल इंटरसेप्शन के भी पॉइंट देखे जाते हैं, हेडर में भी अच्छे हैं और असिस्ट आने का चांस भी इनका रहता है, ठीक है। डिफेंस में अगर एक प्लेयर मेरे को चेन्नई का पिक करना हो तो वो सांगवान होंगे, क्योंकि सांगवान टैकल इंटरसेप्शन बढ़िया करते हैं और अटैक में भी हेल्प करते हैं Team को, तो इनको मैं बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करूँगा। लास्ट गोलकीपर भी मेरे चेन्नई एन एफ सी के रहेंगे, क्योंकि हैदराबाद एफ सी का अटैक काफ़ी ख़तरनाक है और मुझे लगता है कि वो ज़्यादा अटैम्प्ट्स करेंगे गोल पे। तो अभी के लिए जो हमारी Team बनती है वो कुछ इस तरीके से है। और लाइनअप्स के बाद आने के बाद अगर कुछ भी चेंजेस होते हैं तो उसके बारे में मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे। और अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ जुड़ जाएं, उसका डिस्क्रिप्शन, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। अब बात कर लेते हैं कैप्टन वाइस कैप्टनसी की। तो कैप्टनसी के जो ऑप्शंस हैं वो है ऑगबेचे, नार्जरे, ठीक है, ये दो बेस्ट ऑप्शन दिख रहे हैं मुझे। नार्जरे थोड़ा सा रिस्की है, ऑगबेचे थोड़ा सेफ है, क्योंकि मैक्सिमम लोगों का यही होगा और इसमें हम हेड टू हेड खेलेंगे तो मुझे लगता है ऑगबेचे को ही हमें कैप्टन बनाना चाहिए, ठीक है। वाइस कैप्टन के कई ऑप्शंस हैं, अगर आपको लगता है कि नार्जरे का असिस्ट आएगा या गोल आएगा तो आप इनको बना सकते हैं, आप यासिर को भी बना सकते हैं, लेकिन रिसेंट परफॉर्मेंसेज उनके इतने अच्छे नहीं हैं तो थोड़ा सा रिस्की रहेगा, ठीक है। स्लिस्कोविच मुझे बेस्ट ऑप्शन लग रहे हैं अभी तक, तो अभी के लिए मैं स्लिस्कोविच को अपना वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। बाकी लाइनअप्स के अकॉर्डिंग देखते हैं क्या चेंजेस होते हैं Team के अंदर, ठीक है। तो ये हमारी Team है अभी के लिए। सॉरी एक सेकंड दोस्तों, ठीक है। अब जो भी चेंजेस होते हैं उसके अकॉर्डिंग हम अपनी Team में भी चेंजेस करेंगे, उसके बारे में मैं आपको अपडेट कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद।